नमस्कार, आप सभी का स्वागत है उत्तर प्रदेश weather में। मेरा नाम है अरविंद आमा। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25 सितंबर में उत्तर प्रदेश के मौसम के हाल के बारे में। लेकिन पहले एक नजर डालेंगे उपग्रह डेटा मॉडल पर। तो जैसा कि आप उपग्रह डेटा मॉडल में देख पा रहे हैं, जो सरकुलेशन है वो इस समय भी यहाँ पर बना हुआ है, यानी कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश और दिल्ली और इस कुछ भाग इसमें हरियाणा के भी शामिल हैं। तो ये इस समय यहाँ पर ये सरकुलेशन बना हुआ है, हालांकि ये लगातार कमजोर होता जा रहा है और इस सिस्टम के कारण आज भी पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई जिलों में अच्छी बारिश होने के आसार हैं और कल भी इस सिस्टम के कारण कई भागों में अच्छी बारिश होगी। और जैसा कि आप सभी जानते हैं कि यहाँ पर भारत के पहाड़ी राज्यों पर एक डब्ल्यू डी आया हुआ है और एक यहाँ पर सरकुलेशन बना हुआ है। इन दोनों मौसमी सिस्टमों के कारण भारत के पहाड़ी राज्यों के साथ साथ पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कई भागों में बारिश की गतिविधियां देखने को मिल रही है। लेकिन पहले जो इसका अनुमान था वो यह था कि ये उत्तर प्रदेश के मध्य भागों से होता हुआ पूर्वी उत्तर प्रदेश के भागों की ओर आगे बढ़ेगा, लेकिन अब ये उत्तर पश्चिमी उत्तर प्रदेश से होकर और उत्तराखंड से होकर नेपाल के भागों की ओर आगे बढ़ जाएगा। हालांकि सिस्टम के प्रभाव से 25 सितंबर में भी पश्चिमी उत्तर प्रदेश के साथ साथ उत्तर प्रदेश के मध्य और पूर्वी भागों के कुछ इलाकों में बारिश होने के आसार हमें नजर आ रहे हैं। तो इन दोनों मौसमी सिस्टमों के कारण पर, मिला जुला प्रभाव के कारण पश्चिमी उत्तर प्रदेश में कल अच्छे के उत्तरी भागों में कल अच्छी बारिश देखने को मिलेगी और पूर्वी और मध्य भागों में बारिश की गतिविधियां कुछ कम रहेंगी। हालांकि कुछ भागों में वहां पर भी ठीक ठाक बारिश होने के आसार हमें नजर आ रहे हैं। तो आइए अब देखते हैं कि 25 सितंबर में इस सिस्टम के कारण उत्तर प्रदेश के किन किन जिलों में बारिश होने के आसार हमें नजर आ रहे हैं। तो दोस्तों, जैसा कि आप 25 सितंबर की weather रिपोर्ट देख पा रहे हैं, देखिए 25 सितंबर में जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये पहले इस तरह से इसका जो ट्रैक था ऐसे लग रहा था कि ये मध्य उत्तर प्रदेश से होकर पूर्वी उत्तर प्रदेश के भागों पर निकलेगा, लेकिन उत्तराखंड से होकर नेपाल के भागों पर आगे बढ़ जाएगा। लेकिन मैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये जो बंगाल की खाड़ी से हवाएं आ रही है, ये आर्द्र हवाएं लगातार उत्तर प्रदेश से होकर आ रही है और उत्तर प्रदेश में नमी बढ़ाए हुए है, जिसके कारण उत्तर प्रदेश के कई मध्य और पूर्वी जिलों के कई भागों में कल भी बारिश होने के आसार है। तो आइए जानते हैं कि किस प्रकार बारिश होने की संभावनाएं हैं। तो 25 सितंबर में सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ, बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, अमरोहा, गाजियाबाद, इन जिलों में हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ भागों में तेज बारिश देखने को मिल सकती है। इसके अलावा ये जो इतने भाग हैं इसमें गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, अलीगढ़ और कासगंज, एटा, बदायूं, शाहजहांपुर, पीलीभीत, फर्रुखाबाद, हरदोई और सीतापुर, लखनऊ, यहाँ पर भी इन जिलों में भी हल्की से मध्यम बारिश के आसार बनेंगे। इसके साथ साथ में ये जो इतने भाग हैं यहाँ पर हम कह सकते हैं कि बाराबंकी, रायबरेली, अमेठी, प्रतापगढ़, संत रविदास नगर, प्रयागराज, मिर्जापुर, सोनभद्र, चंदौली और वाराणसी, गाजीपुर, आजमगढ़, अंबेडकर नगर, बस्ती, अयोध्या, गोंडा और सिद्धार्थनगर और गोरखपुर, आजमगढ़, मऊ, इन जिलों में भी हल्की से मध्यम कहीं कहीं पर बारिश देखने को मिलेगी। इसके अलावा महाराजगंज, कुशीनगर, देवरिया, बलिया, गाजीपुर, मऊ, गोरखपुर, इन जिलों में हल्की से मध्यम या कुछ भागों में तेज बारिश देखने को मिल सकती है।
इसके अलावा जो ये जो भाग है इसमें आगरा, फिरोजाबाद, हाथरस, मैनपुरी, इटावा, औरैया, कन्नौज, कानपुर देहात, कानपुर नगर, जालौन, झांसी, ललितपुर, हमीरपुर, महोबा, बांदा, चित्रकूट, इन जिलों में लगभग मौसम ड्राई बना रहेगा। हालाँकि इन जिलों में भी बादलों की आवाजाही आवाजाही देखने को मिलती रहेगी, लेकिन इन जिलों में बारिश की संभावनाएं कम है। और 26 सितंबर में ये सिस्टम जैसे ही नेपाल के भागों पर आगे निकल जाएगा तो क्या होगा कि इसके कारण पश्चिमी उत्तर प्रदेश और मध्य भागों में मौसम लगभग शुष्क हो जाएगा, यानी कि साफ हो जाएगा। लेकिन पूर्वी उत्तर प्रदेश के कुछ भागों में 26 सितंबर में भी बारिश की गतिविधियां जारी, कई कई भागों में बारिश की गतिविधियां देखने को मिलती रहेगी। तो कुछ इस प्रकार का उत्तर प्रदेश का मौसम बना रहेगा 25 सितंबर में। तो आज की वीडियो में बस इतनी जानकारी, एक नई जानकारी के साथ आप सभी दोस्तों से फिर मिलते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।